Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with vocabulary for English speaking. These are the sentence which we use in our daily life. इसी प्रकार के सेंटेंस हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोलना है या इनको कैसे पढ़ना है, यदि आप सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। शुरू करते हैं आज के वाक्य। आज के वाक्य हैं, कितना सुंदर गुलाब, इसीलिए उसकी बस छूट गई। सारे बिस्किट मत खा लेना, प्रेस करते समय सावधान रहो, कर्नल ने आदेश दिया। वह खेलों में भी अच्छा है, बॉक्स में दस सेब हैं, उसने खुशी खुशी स्वीकारा। अंत में ईमानदारी सद्गुण है, मैं अपना कुछ शुरू करना चाहता हूँ, हर लड़की को भाग लेना चाहिए। पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है, वह बहुत यात्रा करता है, यह सोने का समय नहीं है। तो इस प्रकार के जब सेंटेंस होते हैं तो कई बार हम किसी कहीं पे विजिटिंग प्लेस पे जाते, किसी पार्क में जाते हैं और सुंदर सा गुलाब देख करके हमारे मुंह से निकल जाता है कि कितना सुंदर गुलाब। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे, बोलेंगे what a beautiful, what a beautiful rose, what a beautiful rose, कितना सुंदर गुलाब है। कई बार बोलता है कि वो आपका इंतज़ार कर रहा था इसलिए उसकी बस छूट गई, या इसीलिए उसकी बस छूटी, वह देरी से आया इसीलिए उसकी बस छूटी, उसे पता नहीं था इसलिए उसकी बस छूटी। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे इसीलिए उसकी बस छूटी, therefore, therefore he missed the bus, he missed the bus, therefore he missed the bus. कभी-कभी, अ, बच्चे आपस में बात करते हैं कि वहाँ पे जितने बिस्किट रखे हुए हैं प-, सारे बिस्किट मत खा, खा लेना, या आधे बिस्किट मेरे हैं सारे मत खा लेना। तो यदि हम किसी से ये कहना चाहते हैं कि सारे बिस्किट मत खा लेना तो इसको बोलेंगे don't eat all the biscuits, all the biscuits, biscuits. Dear friends, सावधानी हर कार्य में ज़रूरी होती है, लेकिन कुछ वर्क होते हैं जैसे प्रेस करना। जब हम प्रेस करते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिक भी होता है, बिजली का भी डर होता है और कपड़े जलने का भी डर होता है। इसीलिए कहते हैं कि प्रेस करते समय सावधान रहो। तो बी केयरफुल, इसको बोलेंगे बी केयरफुल वाइल प्रेस करने को बोलते हैं ironing the cloth, ironing the clothes.
तो इस प्रकार से कह सकते हैं be careful while ironing the clothes. Dear friends, कई बार होते हैं कि आ, हमको आ, उन्होंने आदेश दिया। यदि हम कहना चाहते हैं कि कर्नल ने आदेश दिया, तो जो यहाँ पे कर्नल हम लोग हिंदी में बोलते हैं उसकी स्पेलिंग थोड़ा सा डिफरेंट होती है। कर्नल, कर्नल को इंग्लिश में कॉलोनल, इस प्रकार से स्पेलिंग लिखते हैं कर्नल। तो कॉलोनल ऑर्डर्ड, ऑर्डर्ड प्रकार से आपसे colonel ordered to march ahead, इस प्रकार से आप कह सकते हैं। कभी-कभी हम किसी स्टूडेंट्स के बारे में बताते हैं कि वह पढ़ाई में बहुत अच्छा है, he always scores full marks and he is, और यदि ये बताना चाहते हैं कि वह खेलों में भी अच्छा है, तो वह खेलों में भी अच्छा है, उसको बोलेंगे he is good, he is good in sports also application. तो इस प्रकार से he is good in sports also, वह खेलों में भी अच्छा है। डियर फ्रेंड्स, जब भी, जब कभी भी किसी चीज़ में जितना सामान आ सकता है तो हम बोलते हैं कि मान लीजिए कि इस, इस बॉटल में एक लीटर पानी है या इस बॉक्स में दस सेब हैं, तो this box, मान लो ये कहना है कि इस बॉक्स में दस सेब हैं, this box contains, contains ten apples, this box contains ten apples. जब कभी-कभी हम किसी चीज़ को किसी को बोलते हैं कि ये आप, आपको स्वीकार करना पड़ेगा कि ऐसा आपके कारण से हुआ, तो यदि हम किसी से कहना चाहते हैं कि हमने उससे बोला तो उसने खुशी-खुशी स्वीकार कर लिया या उसने खुशी-खुशी स्वीकारा, तो हो जाएगा he accepted, he accepted happily, he accepted happily, उसने खुशी-खुशी स्वीकारा। कई बार ऐसा बोलते हैं कि अंत में वह घर पहुंच गया, अंत में सब कुछ ठीक हो गया, तो एट the end को बोलते हैं, एट the end. ईमानदारी सद्गुण है। डियर फ्रेंड्स, कुछ चीज़ें होती हैं हमारे जीवन में जो कि हमको अच्छे गुणों के जानी जाती हैं, जैसे हो गया ईमानदारी हो गया, बहादुरी हो गया, दानता हो गया, दानी हो गया। और तो हम यदि कहना चाहते हैं कि ईमानदारी सद्गुण है तो इसको बोलेंगे honesty is, honesty is virtue, Honesty is virtue. Dear friends, जब कोई आ, किसी के यहाँ जॉब करते करते थक जाता है तो बोलना चाहता है यदि कि मैं अपना कुछ शुरू करना चाहता हूँ, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे I want to start, I want to start, start my own something, my own, I want to start something, something my own, O W N, I want to start something my own, यानी कि मैं अपना कोई स्वयं का बिजनेस या स्वयं का कुछ करना चाहता हूँ। हर लड़की को भाग लेना चाहिए। डियर फ्रेंड्स, now ए डेज चाहे वो कोई भी कंपटीशन हो, चाहे वो गेम्स हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे वो चाहे वो गेम्स हो, चाहे स्पोर्ट्स हो, चाहे कोई भी कंपटीशन हो, जैसे सभी लड़कियों को पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो यदि हम कहना चाहते कि हर लड़की को भाग लेना चाहिए तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे every girl, every girl should participate, participate, every girl should participate, हर लड़की को भाग लेना चाहिए। तो डियर फ्रेंड्स, कुछ यूनिवर्सल ट्रूथ होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, कुछ प्रिंसिपल होते हैं, हर चीज़ के होते हैं। जैसे पानी जो है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर जमता है, वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। तो यदि हम कहना चाहते हैं कि पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है तो इसको बोलेंगे water freeze, water freeze at zero degree Celsius, zero degree Celsius. पानी जो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है। वह बहुत यात्रा करता है। यदि किसी का आने जाने का बिजनेस है या कहीं पे पर डे बहुत जाना पड़ता है तो हम कहते हैं कि वह बहुत यात्रा करता है, तो इसको इंग्लिश में लेंगे he travels a lot, he travels a lot. और डियर फ्रेंड, जब कोई भी अपने भविष्य की चिंता किए बिना सोता रहता है तो हम कहते हैं यह सोने का समय नहीं है। या मान लीजिए आप दस बजे तक सो रहे हैं तो आप कहना चाहते हैं कि यह सोने का समय नहीं है, तो इसको बोलेंगे this is not the time to sleep, this is not the time time to sleep. This is not the time to sleep. यह सोने का समय नहीं है। तो डियर फ्रेंड, इसी प्रकार के सेंटेंस आप अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। These sentences are very interesting and you can, if you can read again and again और लिसन अगेन एंड अगेन और write again and again, then you can, uh, you can use these sentences in your life. देखते हैं एक बार शुरू से लेके लास्ट तक। कितना सुंदर गुलाब, what a beautiful rose. इसीलिए उसकी बस छूट गई, therefore he missed the bus. सारे बिस्किट मत खा लेना, don't eat all the biscuits. Press करते समय सावधान रहो, be careful while ironing the cloth. Colonel ने आदेश दिया, colonel order the, uh, colonel ordered. वह खेलों में भी अच्छा है, he is good in sports also. Box में दस सेब हैं, this box contains ten apples. उसने खुशी खुशी स्वीकारा, ही एक्सेप्टेड हैप्पीली। अंत में, एट द एंड, ईमानदारी सद्गुण है, ऑनेस्टी इज ए वर्च्यू। मैं अपना कुछ शुरू करना चाहता हूँ, I want to start something my own. हर लड़की को भाग लेना चाहिए, एवरी गर्ल शुड पार्टिसिपेट। पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है, water freezes at zero degree Celsius. वह बहुत यात्रा करता है, ही ट्रेवल्स ए लॉट। और यह सोने का समय नहीं है, this is not the time to sleep. तो डियर फ्रेंड्स, इसी प्रकार के सेंटेंस, अ, आपका यूज करके आप इंग्लिश पढ़ना, लिखना, बोलना सीख सकते हैं। तो यदि आपको ये सेंटेंस पसंद आए हों तो प्लीज़ इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.